सब्सक्राइब कर देखने वाले हैं क्या कुछ होने वाला है क्या कुछ आप लोग को मिलकर रहेगा क्या कुछ कुछ काइड़न्स है एडवाइज आप सभी लोगों के लिए सब्सक्राइब कर देखेंगे तो इसकी एनर्जी जो है वो नेक्स सेवन डेस तक रहेंगी साथ में यहां पर मैं आपकी करेंट एनर्जी पी चेक करूंगे क्या कुछ आप लोग की लाइफ में चल रहा है उन्हों सब के बहाफ पर आप लोग के लिए क्या कुछ काइड़न् खाल प्रक्राइब के लिए यहां पर इंचल नंबर 11 11 तो अगर कोई भी एंचल नंबर आपको बार बार ही दिख रहा है तो भूरी इंचल अपने लिए देख सकते हो या फर से कोई स्टोन दोनमें से बहुत जादा आपको ज्राइब कर रहा हो तो आप वोस्टोन को अपन सब्सक्राइब कर सकते हो इनके टाइम स्टेंस जो है आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन वाक्स में मिल जाएंगे याद रहें जनल रीडिंग है हो सकता है कुछ चीज़े आप लोग के साथ रेजोनेट करें कुछ चीज़े नहीं भी करें आप सब भी एक उपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखेगा और फिलाल के लिए मैं आपको बता दो अभी टारो रीडिंग्स जो है वो ओफ है बिकास अल्रेडी जून तक कुछ घ्ली डेख सकता है कि किन अपने लिए यह को आप देख सकता है और तो भी इस रीडिंग को अपने लिए देख सकते हो चीक है सो मन ही मन भगबाण जी से प्रेख करें कि आपको रासा दिखाए सो शबल कर लेते हैं यहां पर अभी नहीं ले रहें औशन फर्स्ट को सबसे पहले मैं आप लोग की थोड़ी सी करेंट इनर्जी सेखती हूं कि अभी हाल फिलाल में आप लोग के लाइफ में क्या चल रहा है आप लोग अपनी लाइफ में और से फाइफ सोट की अनर्जी है यहां पर बहुत जादा लेट आउट सा फिल कर रहे हो बहुत जादा किसी भी चीज में मन नहीं लग रहा है दुखी हो परिशान हो और जो चीज चाहिए आप लोगोंने वह आपको नहीं मिली और बहुत सरी हैं कुछ लॉसस हुए हैं आपको अपकी लाइफ में आपके करियर में या कुछ लोगों ने इमोशनली आपका फाइदा उठाया है जिसकी वज़े से आप बहुत परिशान हो अगर मैं आप लोग की करेंट अनर्जी यहां पर देखूं ऑप्शन फर्स तो यहां पर थोड आप लोग के लिए पहला मैसेज ऑप्शन फर्स यह है कि अपना शेडियूल सही करो अपना अपनी डाइट का ख्याल रखो आप कब सो रहे हो का कब आप उठ रहे हो कहीं आपका इसा तो नहीं कि पूरा दिन इसक्रीन टाइमिंग बहुत जाता है बैठी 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 आगे बरने की कोशिश करते हो फिर कुछ प्रॉक्स प्रॉब्लम आ जाती है फिर कुछ हो जाता है विश है यहां-पर आप लोग के मन में क battar कुछ लोग क जो बिए आप सोच रहे हो वो काम होते होते रुख जा रहा है कुई ना कोई difficulty आ रही है और मुझे ऐसा भी यहाँ पर नजर आ रहा है कि अगर से आप लोग की शादी हो चुके तो थोड़ा से कुछ issues चल रहे हैं कुछ पदेशानी चल रही है आपकी married life में भी कुछ trust issues यहाँ पर मैं देख रही हूँ लेकिन जो situations create हो रही है आपको थोड़ा इसी परिशानी हो रही है देखते हैं भी क्या रहने वाला है नेक्स 7 देश में कुछ काच नेचे कि कि इसमें दुबारा से शफल कर लेती हूँ option first nine of pentacles बही problem का solution मिलने वाला है ठीक है कोई message आप लोग के पास आने वाला है कहीं से कोई guidance आपको मिल रही है कोई person आपकी health के लिए आ रहा है मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके family के ही कोई person है कोई female है आपके घर में कुछ बड़े है जो कि आपकी मदद कर रहे है जो कि आपकी help कर रहे है लेकिन यहाँ पर जो भी confusion है कहीं न कहीं उसका end हो रहा है ठीक है जो आप decision नहीं ले पा रहे थे जो confusion था या कुछ misunderstanding क्रियेट हो रखी थी लाइफ में अपने partner को लेके कुछ misunderstanding हो गई थी कोई third person मुझे यहाँ पर दिख रहा है जिसकी वज़े से problem create हो रही है को third person कोई भी हो सकता है family, friends या कुछ और लोग कुछ और लोगों के वज़े से आपकी life में problem create हो गई थी then चीजें यहाँ पर sort हो रही है यहाँ पर कहा जा रहा है option first कि आपको अपना point रखना पड़ेगा लेकिन प्यार से टीक है लसे कभी कभी क्या होता है कि हम अपना point रखते में बहुत ज़ादा ही blunt हो जाते हैं और आप लोगों से भी कहा जा रहा है कि दिखो आप लोग को इस वक्त meditation करने की बहुत जाता ज़रूरत है यहां पर मून की energy यहां पर seven of cups की energy है so meditation करना deep breathing करना प्रणायम करना या फिर से yoga करना कोई भी दो चीजें में से जरूर करो daily यह message आप लोग को यहां पर दिया जा रहा है बाकी next seven days में अगर मैं बात कूर तो करियर के related कुछ unfold हो रहा है कोई project शुरू कर रहे हो कुछ projects पूरे हो रहे हैं कुछ शुरू कर रहे हो आपको appreciation मिल रहा है आपको काम मिल रहा है तो यह चीज यहां पर मैं देख रहे हूं साथ मैं मुझे यहां पर यह भी दिखाई दे रहा है option first कि अगर कुछ बहार के लोगों की वज़े से कुछ दूसरे लोग की वज़े से अगर आपकी personal life में personal रिष्टों में कुछ problem हो रही है तो आपको decision लेने पड़ेंगे थोड़ा सा strict बनके आपको यह message यहां पर दिया जाता है ठीक है यह चीज यहां पर है तो पता है यहां पर option first दिक्कत क्या आ रही है कि आप भी अपनी बात ना सही तरीके से confess नहीं कर पाते हो अपने आपको confess नहीं बोलूंगी express बोलूंगी express नहीं कर आते हो तो अपने आपको यहां पर कहा जड़ा है कि दो चीजों पर काम करना है एक तो अपने आपको emotionally balance करना है ठीक है ना बहुत जादा overthinking करते हो आप लोग तो खुद को emotionally balance करो और दूसरा अपनी बात को सही अंदाज में सही तरीके से सही words को चुनाफ करके कहना सीखो औ कुछ लोगों से आपको थोड़ा सा distance maintain करनी पड़ेगी तब जाके जो चीजे हैं आप लोग की life में sort होंगी और देखते हैं हाँ पर क्या है नेक्स सेवन देश में पर उप्षिन फर्स्ट तिवल्ज अलिको दिविच तेको यहां पर आपसे कहा जा रहा है औप्षिन फर्स्ट की हर एक नई सुबर जो है ना वो एक नई शुरूबाट है अब आप चाहो तो पुरानी इन चीजों को लेकर ही परिशान रहो उनी में रोते रहो वहीं कंप्लेइन करते रहो वहीं अटके रहो या तो पास्ट में अटके रहो या फिर से अपने present moment में रहो थैंक यू बोलो काम करो एक्शेंस लो ठीक है न वो चीज़ यहाँ पर कही जा रही है साथ में दे वर्ल्ड का काड है तो conclusion मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि कोई परिशानी कोई problem जो काफी समय से चलती आ रही थी उसका conclusion यहाँ पर next seven days में आप लोगों के लिए निक ठीक है न यह message यहाँ पर आ रहा है और देखता है यहाँ पर option first पर अपनी खुशियों का ख्याल ना खुद ही रखना पड़ेगा option first आप लोगे यही message आ रहा है अगर आप बहुत जादा दूसरों से expectations लगाओगे बार बारी life में problems आएंगी और मुझे यहाँ पर ऐसा नज अपने आपको इस प्रिछली चीजों में इवाल्व मेडिटेशन करो तो फिर जो खुशी का भाव होता है आपके अंदर से आएगा मैं आपसे अभी कहो ना overthinking मत करो आप रोकी नहीं सकते क्योंकि thoughts आने पर किसी का जोड़ थोड़ी ना चलता है एक दिन में जनना जाने कि अजने हजारों लागों thoughts आ जाते हैं राइट लागों नहीं हजारों करीबन ऐसा research है 50,000-60,000 thoughts something आ जाते हैं है ना तो उन पर कोई रोक नहीं लगा सकता है लेकिन वह कब हो सकता है जब आपने मन को शान्त कर लो वो ध्यान से हो सकता है वो healing से हो सकता है तो यहां पर कहा ज इस पर ध्यान करना आप लोग ले बहुत जादा जरूरी है कुछ मंत्र आपको अच्छे लगते हैं उनकी बार-बारी chanting करो और अपने हाठ चक्रा पर काम करो आपको ऐसा लगता होगा लोग आपको तकलीफ देते हैं लोग आपको दोका देते हैं लोग आपको बार-बारी हर्ट कर देते हैं और अब यहाँ पर situation यह है कि आप किसी पर भी trust करने से डरते हो सामने वाला कुछ गलत भी नहीं कर रहा तो भी आपके मन में वो negative thoughts जो है वो आते रहेंगे अब क्या हुआ यहाँ पर heart chakra जो है वो पूरी तरीके से disbalance हो चुका है तो हमें heart chakra को balance करना है लाइट ऊपर से आ रही है वो आपको हील कर रही है आपको प्यार से भर रही है आपकी लाइफ में धेर सारी खुशियां आ रही है आप एकदम healthy होता जा रहे हो सब में धेर सारा प्यार भरता जा रहे है सब अच्छे हो रहे हैं तो यह आपनी visualization जो है वो practice करना है और इसे लेना ठीक है ना heart check and loss की हाँ पर energy है तो definitely कुछ तो परेशानिया हुई है कुछ लोगों का trust ठूटा है insecurities परेशानी problem आपने कुछ expectations रखी ती वैसा नहीं हुआ basically लेकिन अब आपसे यहां पर कहा जा रहा है दूसरों से नहीं खुझ से expectations रखो एक तो आपको यह भी हो सकता है कि आने वाले टाइम में एंजल नमर triple 3 आपको बार बारी दिखे ठीक है हाट चक्रा को हील करो option first day चीज यहां पर कही जा रही है आप लोग चाहें तो rose quartz सी rose quartz ही है जो मैंने option 2 में रखाता है यह है rose quartz rose quartz का bracelet पहनो stone लो stone के साथ meditation करो pendant लो कुछ भी लो rose quartz के साथ meditation करो ठीक है अब वो आप लोग के अच्छा रहेगा और देखते हैं यहां से क्या guidance है option first purification focused intention okay so यहां पर पहला card है आप लोग के लिए purification का अब purification कब होता है भई जब अंदर बहुत सारी चीज़ें भढ़ जाती है ना जब हम बहुत परिशान है बहुत सारा कच्रा भर लिया बहुत सारे thoughts overthinking stress है ना तो यहां पर आपसे क्या कहा जा रहा है कि आपको खुद को detox करने की जरूरत है body and mind से अब body से detox हो कैसे करोगे कुछ specific diet को follow करके intermittent fasting करके mind को detox कैसे करोगे meditation करके ध्यान करके healing करके nature में walk करने जाओ nature से connect करो आपके घर के आसपास अगर कुछ जैसे meditation center होता है healing center होता है therapy center होता है ऐसा कुछ है वहां पर जाओ ठीक है ना यह चीज़ यहां पर आपको अपनी spiritual journey के ऊपर फोकस करना है यह message नहीं पर दिया जा जा रहा है तो अगर आप लोग जा सकते हो तो बिलकुल जाओ यह चीज यहां पर कही जा रही है और अगर आप लोग के घर के अरूंड बीचेज है तो वहां पर जाओ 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 अब आपको ध्यान करना है आपको अपनी spiritual जर्नी के ऊपर फोकस करना है यह message यहां पर दिया जा रहा है साथ में यहां पर यह है फोकस्ट, intention, keep your own, wavering thoughts, feelings and actions focused on the target and you will make your mark तो यहां पर हो सकता है क्योंकि मन में बहुत सारी चीज़े चल रही है, लाइफ में बहुत सारा कुछ चल रहा है तो शायद आप अपने career पर पूरा ध्यान नहीं दे पारें, हाँ अच्छे तरीके से अपने काम को नहीं कर पारें, तो यहां पर क्या कहा जा रहा है, फोकस करने की जरूरत है जिस पर फोकस करोगे, जैसे thoughts रहेंगे, यह वहीं चीज़ें आपको आपके सामने भी दिखेंगे मैं आपको यह क्लियर बता दू, law of attraction यही कहता है, तुम जैसी energy में हो, जो तुमारे thoughts हैं, जो तुमारी feelings हैं, वही exactly तुम अपनी life में manifest कर रहे हूँ तो आपको अपना focus कहां रखना है, अपने आप की उपर, अपनी healing की उपर, ठीक है न, यह चीज़ें हाँ पर करी जारी है, अपने आप से प्यार करो, option first, अपने आप से प्यार करो, खुद को जो जो से affirmation दो, I love myself, मैं कुछ से बहुत प्यार करता हूँ, मैं कुछ से बहु बहुत जादा जरूरत है, अब चाहो तो mirror के सामने जाके affirmations दो, हो सकता है कुछ लोग के आँखों में आसू भी आजाए, ठीक है, अपने आप से प्यार करने की जरूरत है, नीचे comment box में भी इस affirmation को तीन बारी type जरूर करना, ठीक है, और देखता है, यहां पर last, क्या message है, option first, council of light, wow, okay, बताते हूं, pillar of light, okay, your vibration is rising, you are the oracle, so, आप लोग जानना चाहते है, option first, आप लोग के लाइफ में ते सारे challenges, परिशानी क्यों आ रहे हैं, क्योंकि आप वो नहीं कर रहे हैं, जो करने आप इस बुनिया में आए हो, जो contract आपका है, जो soul contract आपका है, आप उसको पूरानी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको आप को में दूनिआ के लिए यह सब चीजन जो हो रहे हैं, जो भी कुछ हो रहा है, वह आपके भले के लिए हो आपके अच्छे के लिए हो रहा है, आप इतनी बड़ी energy को बलाँ करते हो, लेकिन आप ने खुद को बस इतना सा समझ लिया, कि यही आपकी दुनिया है, यही आपका संसार है यही सारी चीजों को आप लॉंग करते हो यही रिष्टे पैसे नाते हैं लेकिन आप इससे कई जादा हो आपकी अनर्जी आपका औरा आपकी वाइबरेशन आपकी सोल तो यह अप्शन फर्स्ट अगर आपको चीजें अपने लाइफ में अलाइन करनी है और यह मेसेज आपको अंदर से आ रहा होगा यह थौट्स यह फीलिंग आपको बार बार यह अंदर से आ रहे होंगी आपके वाइबरेशन बढ़ रही है और अब मुझे पता यहां पर क्या सुनाई दे रहा है अब समय आ चुका है आप लोगों के लिए आप कुछ कर दिखान है कुछ कर दिखाना है कुछ कर दिखाना है निससे नहीं कि आप कुछ इस मतीरियल वर्ड में अचीव कर रहे हो लेकिन जैसे आप अपनी सोल से कनेक्ट कर रहे हो आप उस हायर डैमेंशन से कनेक्ट कर रहे हो अपनी हायर से कनेक्ट कर रहे हो यह सो आपके अप्शन फर्स यह नो मुझे यह भी मेसेच मिल रहा है आप लोगों के लिए कि पास लाइफ की कुछ मेमरीज आपके साथ हैं I don't know, लेकिन, yes कुछ लोग आपके साथ हैं, कुछ मेमरीज आपके साथ हैं कुछ लोग आपको आपके इस जरनी में सपोर्ट करने को मिलेंगे आपको उसमय समय पे आपको रास्ता दिखाने के लिए मिलेंगे So, आपको जब जिस काइडेंस के जरूरत होगी ना, option first वो किसी नहीं किसी तरीके से, किसी नहीं किसी परसन के थ्रू, कैसे नहीं कैसे आपको मिली जाएगे आपसे कहा जा रहा है कि आप शुरू करो, आप समय आ चुका है ठीक है ना, अप समय आ चुका है, इस पे थोड़ा सा गौर करना ओकी, आपको खुदी आपके अंदर से बहुत सारे सवालों के जवाब मिलेंगे यह है आप लोग की ब्यूटिफुल सी, बहुत ही मैजिकल सी रीडिंग, जरूर बताईएगा कैसी लगी और लाइक जरूर कर दें, आपके लाइक से मुझे भी बहुत मोटिवेशन मिलता है, लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और क्रिस्मस परचेस क आप सब्सक्राइब करते हैं, लृशन पर बड़स सी, तो आप में से पैस्तोंस대रलत, यहाँ बूंसट्राइब कर दियुकित बहुत है, आपंछार सब्सक्राइब खरूर कैड़े, इसमीन पर आप स्बस्क्राइब कर दें, सबस्क्राइब करैं, आप मैंने बाह कर्ते हैं अगर आप लोगों ने रोज को स्टोन को छोस किया है तो चलिए यहां पर देख लेते हैं आप लोगों के लिए नेक्स सेवन देज अगले साथ दिन कैसे रहने वाले हैं क्या कुछ गाइडेंस है एडवाइज आप सभी लोगों के लिए एंसाथ में जो डीडिंग है ताइम सबसे पहले आप लोगों की थूरती करन्ट अनर्जी देख लेते हैं कि अभी हाल प्लाल में क्या चल रहा है नाइट अफ पेंटिकल्स ओके दीस्टार और फाइव उपस्वाइड यह वाले काड उप्शिन फर्स्ट में भी आया था इससुत कलेक्टिव एनर्जी इस पी मैं देखो ना लोग थोड़ा सब फुद को ही कॉश्चन कर रहें मैं क्यों कर रहा हूं मैं क्यों इस फील्ड में कर रहा हूं क्या वज़े है क्या रीज लिए ना कुछ अच्छा हो रहा है मतलब कुछ भी एक्साइटिंग सा भी नहीं हो रहा है तो बहुत जादा इस वागी बहुत इनर्जी में कहीं आप लोगों की लाइफ में देख रहे हूं अल्दो आपको आगे जाना है आपको एक्स्ट्रा एफट करने हैं कुछ अपने कमफर्ट जोन से बहार जाना है आपको कुछ ऐसा करना है कि आपको बहुत सारी लाइफ में अचीवमेंट्स मिले सकस्स मिले लेकिन जैसे आप चीज़े प्लाइन कर रहे हूं वैसे नहीं हो पा रहे हैं आप लोग जॉब में भी हो सेटिसफाइन नहीं होंगे आपको लग कि आप परिशान हूं हां यह चीज जो है मुझे हाँ पर नजर आ रही है देखते हैं ऑप्शन जो कि क्या रहने वाला है नेक्स सेवन देश में इस वक्त सबसे जादा आप लोग को यह है कि मेरी लाइफ में स्टेबिलिटी आए हैना फैसा आएक अच्छा source of income बने या एक नई जौब मिले या प्रमोशन हो या कुछ ऐसे में चीज जो है वो देख रही हूं और आप लोग हो सकता है कि कुछ ना कुछ प्रिप्रेशन कर रहे हूं कुछ ना कुछ पढ़ाई कर रहे हूं लाइक मैं थोड़ा सा कार्ट्स को ऐसे रख रही हूं विकर्स यूट्यू की तरफ से आपको कोई हल्प मिलने वाली है मुझे यह नज़र आ रही है आपकी दोस्त हो सकते हैं आपकी दोस्त हो सकती हैं आपकी मदर हो सकती हैं आपकी बड़ी बहन हो सकती हैं लेकिन किसी फीमेल की तरफ से आपको अपकी लाइफ में बहुत ही हिम्मत मिल रही है आप सोचते रहोगे ऐसा है मेरी लाइफ में ऐसा है ऐसा है तो कुछ भी ठीक नहीं होने वाला आपको अपने अंदर यूनों अपनी वह बिल पावर को मजबूत करना पड़ेगा वह द्रण निश्चे आपको करना पड़ेगा कि मुझे मेरी लाइफ में कुछ बढ़ा करना ह मुझे सक्सस चाहिए मुझे अपनी लाइफ में आगे जाना है मुझे खुद को प्रूफ करके दिखाना है तो वह चीज जो है वह यहां पर मैं देख रही हूं साथ में मुझे ऐसा भी नजर आ रहा है कि अगर से रिलेशन्शिप में भी कुछ प्रॉब्लम चल रही थी यहां पर कहा जा रहा है कि आपको उपनी जिद को छोड़ना पड़ेगा पता नहीं क्यों क्या रीजन है क्या जिद है लेकिन यहां पर कहा जा रहा है जिद को छोड़ना पड़ेगा थोड़ सा फ्लक्सिबल होना पड़ेगा और आपको अपनी तरफ से आपको इस को लेकि अच्छे एक्स्पिरेंस नहीं रहें बार-बार परिशानी रही बार-बार ब्रिक अप्स हो गए बार-बार तूट गया रिष्टा और अभी अपने लिए अच्छे पार्टनर की तलाश कर रहे हो तो उससे पहले यहां पर कहा जा रहे कि खुछ को हील करने के ऊपर कुछ चीजें हैं आप लोग की लाइफ में कि सीम पैटर्न स्यम चीसें बार-बार ही रेपीट हो रही हैं से defence के बार बार ही stripped हुआ तो उसको ब्रेक करना पड़ेगा है न तो हील करना की ज़रूरत है आप लोग को आप चाहें तो आहां चुप अब उसे मन में इंटेंशन रखें कि भगवान जी जाने अंजान में कभी कोई भी गलती हो गई मुझसे इस जनम में से पहले किसी जनम में प्लीज मुझे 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 अपनी ब्लेसिंग्स दीजिए मुझे अपना आश्रवाद दीजिए यहों मेरी लाइफ को खुश्यो प्रॉपर्टीज को लेके कुछ मैटर है कुछ तो है भई तो आपसे कहा जा रहा है इतना टेंशन नहीं लो चीज़े सॉट हो जाएंगे लेकिन आपको प्रॉपर प्लानिंग करनी पड़ेगी ठीक है यह चीज यहां पर आ लिए कोई फीमेल आपकी बहुत ही हल्प कर सकती ह लिए नेक्स सेवन डेस में यह मैसेज यहां पर है देखते हैं यहां पर ऑप्शन टू और क्या मैसेज है आपके लिए शिक्स अफ़ काप्स है कि मुझे एक ही कार्ट लेना था लेकिन दू आ गए यहां पर इंधी हाई प्र्स्टेस का कर था फॉट्ड में तू आपके लिए क्या है यहां तो आफ कुप का कड़ हैंन्हा कि यहां पर यहां Young cách करना पड़ेगा थोड़ा बहूत कॉम्प्रोमाइस आपको भी करना पड़ेगा थोड़ा यहां पर कहा जा रहा है कि माफ भी कर तो अगर सामने वाले परसन से कोई गलती हुई है तो कभी-कभी उन्हों हमें रिष्टों को बचाने के लिए माफ करना परता है तो यहां पर य आप लोगों से की option two daily basis पे ध्यान ज़रूर करो daily basis पे you know healing करना आप लोगों से बहुत सरे लोग खेलर जिए बहुत आपने अपको करते हो तो यहां कए शित्य पर दूसरों कहने रहा है की अपने इंट्यों की सुनौ standing करने के लिए कहा जा रहा है आप लोग चाहे तो amethyst यूज कर सकते हो amethyst आपके लिए अच्छा रहेगा सी कैसे कोइंसिदेंस है ना option 1 वाल वक लिए था कि आप रोस वार्ट यूज करो एन option 2 आप लोग लिए है कि आप amethyst यूज करो जो कि option 1 में था आप लोग amethyst यूज कर सकते हो मैं दिखा दू यह है amethyst का bracelet so यह आप यह कर सकते हो यह बस मैंने एक वीडियो शूट करी थी amethyst के लिए तो इसके लिए है अच्छली अभी यहां पर देखते हैं option 2 और क्या कुछ guidance है आप लोग लिए क्या कुछ advice है option 2 and yes crystal purchase करना चाहते तो website का link मैं नेचे दे दूँगी वहां से आप directly अभी purchase कर सकते हो okay rejoice in celebration and wisdom एक अगार देख लेते हैं balance इस मैंने कहा भाई यहां पर बहुत सारे लोग आप दूसरे लोग की counseling करते हो दूसरे लोग को heal करते हो see अपने आपको अच्छे से protect करके करना अगर ऐसा है तो कहीं न कहीं मुझे यह भी message मिल रहा है कि आप जो भी दूसरे लोग को heal कर रहे हो energy दे रहे हो कहीं न कहीं उसका effect थोड़ा वहत आपके ऊपर भी हो रहा है तो आपको खुद को थोड़ा सा time देनी की जरूरत है अपने आपको थोड़ा सा resonate करो अपने आपको heal करो फिर आप करने पर ठीक है ना यह message है हां पर आप लोग लिए आ रहा है साथ में अपनी knowledge को बढ़ाओ अपनी wisdom को बढ़ाओ अच्छी कितावे पड़ो और साथ में अगर आप लोग already healing में हो spiritual practices में हो तो यह भी message मिल रहा है कि आपको अभी एक गुरू को ढूलने की जरूरत है एक सही teacher mentor गुरू को ढूलने की जरूरत है फिर आगे की practices जो है फिर आप करिए का okay बाकी message यह भी मिल रहा है कि next seven days में हो सकता है कोई party वगिरा में आप लोग जाए कुछ gatherings party या कहीं से कोई offer आ रहा है invitation आ रहा है तो जरूर जाईएगा थोड़ा सा आपको अच्छा लगेगा यह ठीक है ना थोड़ा सा लोगों से मिलो बाते करो हाँ यह चीज यहां पर कही जा रही है अपने लोगों से मिलो दोस्तों से मिलो आपको अच्छा लगेगा और दिखते हैं यहां से क्या guidance है option two अपनी intuition की सुनो पता नहीं फिर से message मल रहा है अपनी intuition की सुनो आपको बहुत सारी चीज़ें option two release करने की जरूरत है आपने अपने अंदर बहुत कुछ भर रखा है बहुत कुछ past incidents यहां अगर देखा जहें सब conscious mind में बहुत कुछ है यहां पर तो आपको खुद को heal करने की जरूरत है option two be strong strong बनने का समय है हिम्मत से काम लेने का समय हिम्मत हारने का समय नहीं है आपकी आगे की life जो है वो depend करती है कि आप यह नो कितना खुद के उपर believe करके आगे भरते हो अगर यहां पर हिम्मत हार करे तैन परेशानी problem साती रहेंगी लेकिन यहां पर हिम्मत कर ल यहां पर कार्ड है सो बस कहा जा रहा है do not give up गिव अप नहीं करना है patience के साथ अपनी life में आगे भरते चलो मैनत करनी पड़ेगी आप लोगो no doubt लेकिन मैनत का फल भी जरूर मलेगा यह चीज यहां पर करी जा दिया ठीक है prayer manifestation healing जो भी कर रहे हो वो साथ में जरूर करते रह यहां से लाज़ देख लेते हैं option two इम्राना option two यहां पर आप लोगे पहला कार्ड है म्राना option two आप लोगे एक specific journey यह लाइफ की अपनी life को ना दूसरों से बिलकुल भी compare नहीं कर सकते कि दूसरों की इस age में जॉब लग जाती है मेरी क्यों नहीं लगी दूसरों की इस age में शादी हो जाती है मेरी क्यों नहीं हुई आपकी जर्नी की specific है आप लोग old soul हो option two कहीं न कहीं इस birth में आपने यह contract लिया है कि मुझे अपना जो भी कार्मिक bondage है वो भी clear करना है मुझे खुद को heal भी करना है और मुझे दूसरों लोग की भी help करनी है त आपके पूर बजो की ठीक है ना तो एंजल्स आपके साथ है आपके ancestors की blessing आपके साथ है divine आपके साथ है आपको बस यह नो अपने आप से connected रहना है आपको यह समझना है कि यह जो भी problems है ना वो temporary हैं वो बस कुछ समय की है और वो चली भी जाएंगी life में से हां तो हिम्मत न यह नो कुद को strong बनाओ physically भी mentally भी emotionally भी खुद को daily affirmation दो I am physically mentally emotionally strong ठीक है ना मैं physically भी strong हूँ मैं मन से भी strong हूँ और मैं emotionally भी strong ओके ना तो यहां पर थोड़ा वत यह भी है physical workout exercise जरूर करना mental health के लिए यह नो आप meditation बगेरा जरूर करना emotional health के लिए आप journaling जरूर करना तो यह सारी चीज़े है यहां और बाकि आप लोग चाहें अगर कुछ लोग को ऐसा लग रहा है बहुत जादा low confidence हो गया है देन एमित इसके साथ आप tiger's eye को भी विया कर सकते हो tiger's eye ठीक है tiger's eye अभी कुछ भी नहीं है tiger's eye का मेरे पास tiger's eye ठीक आप लोग को help किया होगा अपना feedback जरूर बताएगा कैसी लगी आप लोग को यह रीडिंग कौन सी बात सबसे लगी किन बात को आप आगे जाके follow करोगे जो affirmation मैंने आप लोग को बताई है उसको बार बार ही affirm करिएगा नीचे comment box में तीन बार ही उसको जरूर टाइप और रीडिंग को लाइक जरूर कर देजे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे बाकी पर्सनल रीडिंग जैसे मैंने इंट्रो में बताया कि टेरो रीडिंग्स ओफ है बर्चाट एनलेसिस आप अपने लिए बुक करवा सकते हो ओके सो ऑप्शन टू मैं मिलती हूँ आप झाल